नमस्कार मैं हूं संगीता राय, पुर्वांचल एक्स्प्रेस नियूस के इस वेपोर्टल में आपका स्वागत है। आईए देखते हैं हमारे समवादाता, राम सकल यादो की ये विशेश रिपोर्ट पुर्वांचल की सबसे हॉट सीट कहे जाने वाली आजम गड़ की सदर लोग सभा सीट के नतीजे आ चुके हैं। समाजवादी पार्टी के प्रत्यासी धर्वेंदर यादो ने यहां रिकार्ड तोड मतों से अपनी जीत दर्ज कराई। ऋनों ने अपने निकटतम प्रतवङंधि दिनेस लाली यादो निरहुआ को सीखस्त दी। वहीं बावजाद समाजपार्टी के प्रत्यासी मशहूद आहमद अंसारी ーー तीसरे नंबर पर रहें। आपको पता दें कि भारती जनता पार्टी के प्रत्यासी दिनेस लाली यादो और फुन्डे रहुआ को 3,47,204 ओत मिले जबकि समाजवादी पार्टी के प्रत्यासी धर्मेंद्र यादो को 5,88,249 ओत मिले वहीं बहुजन समाजवादी के प्रत्यासी मशूद एहमद अंसारी को 1,89,849 मत मिले इस प्रकार समाजवादी पार्टी के प्रत्यासी धर्मेंद्र यादो ने भारती जनता पार्टी के प्रत्यासी और बहुजपूरी फिल्म इस्टार दिनेस लाली यादो और फुने रहुआ को 1,61,035 मतों से सिकस्त दी चुनाव जीतने के बाद सद्धे नेता जी को मैं सद्धांजली दोगा अगर उनकी एक करम भूमी न होती तो साइद आज अमर के लोग मुझे पैचानते भी नहीं आड़ी राष्टे अदर जी का मैं हिर्दे से आभार व्यक्त करता हूं धन्यवाद देता हूं और चू की बड़े भाई भी है इसल अदर नेता जी की करम भूमी खुद उनकी खुद की करम भूमी और आजम घड के सांदार समाजवादियों की करम भूमी पर जो मुझे मौका दिया यहां से चुनाओ लड़ने का मैं आलणी राष्टी अधन्यवाद देता हूं मैं आजम घड के अपने समाजवादी अधन्यवाद करता हूं और आभावे करता हूं कि नोने जो समर्तन दिया और आशिवाद दिया और मैं उस सभी को यकीन दिलाता हूं जो शद्दे नेता जी के जजवात और भावनायरे जिले से आड़ी राष्टियत जी ने जो आगे बढ़ा है उनको मैं अच्छार सा प्रयोग और समर्तन से आजमवड के लोगों की हर उम्मी हर विश्वास और हर वरोशे को मैं पूरा कर सकूँ यह मेरा सार्थक और मेरा स्रंपूर प्रयास होगा कि आजमवड का कोई भी व्यक्ति हमसे निरास ना हो पाई मेरा प्रयास होगा चुनाओं के दोरान भी बातें आई थी और मैंने कहा तर सद्धे नेता जी और मानी अख्रेस यादव जी ने जो आजमगड के विकास की रूप प्रेखा रखी है मेरा प्रयास होगा उस रूप प्रेखा को मैं पूरा कर सकते हूँ और समय के साथ आजमगड की समस्याओं को और गहराई से समझ के उन समस्याओं को समाधान में मैं क्या कर सकता हूँ मैं इतना ही कहूँगा आज के मौके पर मेरा अपनी होर से सत प्रसत प्रयास होगा कि आजमर्ड के लोग जो मुझसे उम्मीद लगाए हैं जो यहां की जाइज समस्यां हैं उनका मैं हर सब्सक्राइब से नियरा कर दर सकते हूँ देखिए इस समय चो मैं चूना जीता हूँ मैं इस समय अपने पाटी के निताओं के बयानों को सुनना है राष्ट्यद्य जी के मारदस्टन को लेना है उसके बाद इस पर चर्चा करेंगे और लेकिन इस मौगे मैं इतना जरूर कहूंगा आज जो प्रचंड जीत हुए उत् फंदन की यह हमारे राष्ट्यद्य जी की दूर्धरस्टी उनका पीडिये का फार्मूला और उनका जो जनता की प्रती जो उन्होंने मुद्दे रखे चाया वो देश के सम्मिधान को बचाने के हूँ लोकतंत्र को बचाने के हूँ जाती जनगर्णा के हूँ सरकारी कर्म इम लोको कानूनी सुरूब देना हो इन तमाम मुद्दों अगरी एरिक योजना को ख़दम करना हो इन तमाम मुद्दों को जंता ने पूरी अपना समर्थन दिया है, मौर लगाई है और मैं उम्मीद करता हूँ हमारे राष्टिय दजी जनता के बीच किये हुए सभी वादों को पूरा करके देंगे सांसद निरववा को मैंने पूरे चुनाओं में कभी गलत नहीं का, कभी ऐसा नहीं का जो कोई आपती जनक बात हो मैंने यही का कि वो एक कलाकार है और राष्टिय की तमाम गंभीरता हैं जो है, जो राष्टिय की परती तमाम जिम्मेदारियां है उनसे वो बाकिम नहीं है और इसलिए कई मौकों पे उनके गेर जिम्मेदारी बेयान भी आए हलाकि आज चुनाओ का परणाम आया है वो चुनाओ हारे मैं आज इस मौके पर कुछ नहीं कहूंगा मैं उसे यही कहूंगा कि पिछले उप चुनाओ जब मैं चुनाओ हारा था मैंने यही कहा था कि मैं चुनाओ हारा हूं मैं हिम्मत नहीं हारा था और मैं हिम्मत नहीं हा रहा था और आज इसका पड़ाम है आजमवड के लोगों ने हमारे साथियों ने कई बार कहा कि इस हार कुम सूद साइद वापस करेंगे तो इतना सूद साइद कर दिया है कि आज इस मौकिब में उनके लिए कुछ नहीं कोँगा उनका भविश रुज्वल हो हमारे कोई ऐसी दुर्भावना नहीं उनके लिए सरकार बनाने के लिए किस तरीके से प्रयाद किया जाएगा अब वो राश्टी अद्द जी तैय करेंगे चूंकि मैंने नियम कानून का अच्छर सा पालन किया सुबह साथ वजे से जब से मैं आया हूँ अब तक मेरे हाथ में मुवाइल भी नहीं है टेलिवीजन भी नहीं है मुझे नहीं पता हमारे अद्द जी ने क्या-क्या बयान दिये क्या-क्या फैसले लिये इसलिए मैं एक बहुत अधना सा पाड़ी का सिपाई हूँ मैं इस वारे में कुछें कहूँगा आधनी राष्टिय दजी के जो भी निर्देस होंगे एक मजूर सिपाई की तोर पर उन निर्देसों का अनुपालन करूँगा मैं आजमगड के लोगों के परती मैंने बोला मैं क्तग्य हूँ मेरे पास सब्द नहीं है कि मैं किन सब्दों में अभारवेक करूँ क्योंकि नेता जी ने रिष्टे बनाए पीडियों के रिष्टे जचवाती रिष्टे कि आज़ंगर के लोगों के और हमारे परिवार के कितने गेहरे रिष्टे कितने गेहरे इसका say लोगों को आज हो गया हो ba और मैं कहूंँगा जो नेता जी ने रिस्ते बनाए महानि एक्रेस जी ने जो आगे बढ़ाए मैं प्रियास करूँगा हलाकि मैं बहुत चोता हूं उमर में मैं कोशिस करूँगा उस गंबीरता को उस भावनाओं का मैं अच्छा सा पालन कर सकूँ यह मेरा प्रियास होगा चूख बएδल में शहिंदेस्ञरी इसाने का मैं बच्छा सकोशमाओं। अगर आपको हमारी खबर पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिए